नमस्कार दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज की वीडियो में हम basic cosmetology चैप्टर 11 makeup से कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ले रहे हैं जो कि काफ़ी बार एग्जाम में पूछे जाते हैं और पूछे भी जा चुके हैं। दोस्तों अगर आप भी ITI Basic Cosmetology की ट्रेड से कर रहे हैं तो यह सैम्पल पेपर आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होने वाला है। तो चलिए दोस्तों आज के क्वेश्चन पेपर को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों लाल रंग का पूरक रंग कौन सा है? इसके ऑप्शन हैं ए हरा, बी पीला, सी नीला, डी नारंगी। इसका सही उत्तर है हरा। दोस्तों निम्न प्रकार के चेहरों में से किस प्रकार के चेहरे का आकार सबसे अच्छा माना जाता है? इसके ऑप्शन हैं ए गोल चेहरा, बी वर्गाकार चेहरा, सी दिल के आकार का चेहरा, डी अंडाकार चेहरा। इसका सही उत्तर है अंडाकार चेहरा। दोस्तों मेकअप के कितने प्रकार होते हैं? इसके ऑप्शन हैं चार, छः, पाँच, सात। इसका सही उत्तर है चार प्रकार। दोस्तों किस प्रकार के नाक पर करेक्टिव मेकअप नहीं किया जाता है? इसके ऑप्शन हैं A नॉर्मल नोज, B ब्राड नोज, C शार्ट प्लॉट नोज, D लार्ज प्रोटूडिंग नोज। इसका सही उत्तर है नार्मल नोज। दोस्तों मेकअप में फाउंडेशन का उपयोग किसके लिए होता है? इसके ऑप्शन हैं ए बेस, बी क्लीनर, सी अच्छा दिखने के लिए, डी पिंपल हटाने और ब्लेमिशिंग के लिए। इसका सही उत्तर है बेस। दोस्तों तैलीय त्वचा की सफाई का केमिकल कैसा होता है? इसके ऑप्शन हैं A citrate lotion, B cleansing milk, C cleansing cream, D aloe vera cream. इसका सही उत्तर है सिट्रेट लोशन। दोस्तों ब्यूटिशियन के व्यक्तित्व की क्या विशेषता है? इसके ऑप्शन हैं ए बात करने का तरीका, बी व्यवहार, सी शारीरिक भंगिमा, डी उपरोक्त सभी। इसका सही उत्तर है उपरोक्त सभी। दोस्तों सीटीएम का विस्तृत रूप क्या है? इसके ऑप्शन हैं A conditioning trimming massage, B cotton toner massage, D C cleansing toning moisturising, D cleansing toning massage. इसका सही उत्तर है क्लींजिंग टोनिंग मॉइस्चराइजिंग। दोस्तों आंखों की आउटलाइन और उसको उभारने के लिए किस कॉस्मेटिक का प्रयोग किया जाता है? इसके ऑप्शन है A eye shadow, B eyebrow pencil, C kajal, D eye liner. इसका सही उत्तर है आई लाइनर। दोस्तों आंखों के चारों ओर कंसीलर छिपाने के लिए किस ब्रश का उपयोग करना चाहिए? इसके ऑप्शन है A concealer brush, B lip brush, C power brush, D angle brush. इसका सही उत्तर है कंसीलर ब्रश। दोस्तों फेशियल विशेषता को कम करने के लिए मेकअप के दौरान क्या इस्तेमाल करना चाहिए? इसके ऑप्शन हैं ए हल्का रंग, बी गुलाबी रंग, सी गहरा रंग, डी भूरा रंग। इसका सही उत्तर है गहरा रंग। दोस्तों ब्लशर का प्रयोग गाल की हड्डी और कनपटी की ओर किसके लिए होता है? इसके ऑप्शन है ए वर्गाकार चेहरे, बी गोल चेहरे, सी अंडाकार चेहरे, डी आयताकार चेहरे। इसका सही उत्तर है गोल चेहरे। दोस्तों आदर्श फेशियल आकार क्या है? इसके ऑप्शन है ए गोलाकार, बी अंडाकार, सी वर्गाकार, डी त्रिभुजाकार। इसका सही उत्तर है अंडाकार। दोस्तों त्वचा को ताज़ा करने के लिए फ्रेशर किस प्रकार की त्वचा पर मेकअप लगाने से पहले लगाया जाता है? इसके ऑप्शन है ए तेलीय त्वचा, बी निर्जलित त्वचा, सी सामान्य त्वचा, डी शुष्क त्वचा। इसका सही उत्तर है शुष्क त्वचा। दोस्तों मेकअप के दौरान किस प्रकार का लाइट अच्छा माना जाता है? इसके ऑप्शन है A white light, B blue light, C yellow black light, D उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है येलो या ब्लू लाइट। दोस्तों अवांछनीय आईब्रो हेयर को किस दिशा में निकाल देना चाहिए? इसके ऑप्शन हैं ए हेयर ग्रोथ की विपरीत दिशा में, बी हेयर ग्रोथ की दिशा में, सी आराम के अनुसार किसी भी दिशा वाले, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है हेयर ग्रोथ की विपरीत दिशा में। दोस्तों दो प्राथमिक रंगों को समान रूप से मिलाने के बाद कौन सा रंग प्राप्त होता है? इसके ऑप्शन है ए स्थायी रंग, बी स्लाइसिंग, सी मेटालिक रंग, डी सेकेंडरी रंग। इसका सही उत्तर है सेकेंडरी रंग। दोस्तों रंगों के संबंध को समझने के लिए क्या सिस्टम है? इसके ऑप्शन है ए कलर सिस्टम, बी रंगों के नियम, सी एप्लीकेशन सिस्टम, डी तृतीय रंग सिस्टम। इसका सही उत्तर है रंगों के नियम। दोस्तों होठ जिसके वक्र नीचे की ओर हो उन्हें क्या कहा जाता है? इसके ऑप्शन है ए असमान होठ, बी समान होठ, सी जलते होठ, डी मोटे होठ। इसका सही उत्तर है समान होठ। दोस्तों मेकअप लगाने का मुख्य उद्देश्य क्या है? इसके ऑप्शन है ए चेहरे की सुंदरता में वृद्धि, बी चेहरे का रंग बदलना, सी चेहरे की विशेषताओं को बदलना, डी स्वरूप को बदलना। इसका सही उत्तर है चेहरे की सुंदरता में वृद्धि। दोस्तों मेकअप एक कला है जिसके लिए क्या आवश्यक है? इसके ऑप्शन है ए रंगों का अभ्यास, बी रंगों की कार्रवाई, सी प्राकृतिक रंग, डी कृत्रिम रंग। इसका सही उत्तर है प्राकृतिक रंग। दोस्तों प्राथमिक रंग कौन से हैं? इसके ऑप्शन हैं लाल, नीला, पीला, बी लाल, हरा, पीला, सी नीला, हरा, पीला, डी लाल, नीला, नारंगी। इसका सही उत्तर है प्राथमिक रंग लाल, नीला, पीला है।
दोस्तों, माध्यमिक रंगों को प्राप्त करने के लिए क्या मिलाते हैं? इसके ऑप्शन हैं ए प्राथमिक, बी सहायक रंग, सी तृतीयक रंग, डी कोई भी दो रंग। इसका सही उत्तर है प्राथमिक रंग। दोस्तों, दिन की रोशनी में किया गया मेकअप हमेशा कब करना चाहिए? इसके ऑप्शन हैं ए सफ़ेद रोशनी में, बी पीली रोशनी में, सी हरी रोशनी में, डी कृत्रिम रोशनी में। इसका सही उत्तर है सफ़ेद रोशनी में। दोस्तों, बुनियादी चेहरे की आकृति की कुल संख्या कितनी है? इसके ऑप्शन हैं ए चार, बी पाँच, सी सात, डी आठ। इसका सही उत्तर है पाँच। दोस्तों, बिल्कुल सही चेहरे की आकृति कौन सी है? इसके ऑप्शन हैं ए गोलाकार, बी अंडाकार, सी वर्गाकार, डी त्रिभुजाकार। इसका सही उत्तर है अंडाकार। दोस्तों, मेकअप कमरे में इस्तेमाल प्रकाश का प्रकार कौन सा है? इसके ऑप्शन हैं ए प्रकाशमान, डी गर्ग, सी उज्जवल, डी लाल। इसका सही उत्तर है प्रकाशमान। दोस्तों, मेकअप फिक्सर का प्रयोग किससे पहले किया जाता है? इसके ऑप्शन है ए मेकअप शुरू करने, बी मेकअप के अंत में, सी बेस लगाने, डी ब्लशर लगाने। इसका सही उत्तर है बेस लगाने। दोस्तों, मेकअप करते समय कंसीलर के बाद क्या लगाया जाता है? इसके ऑप्शन है A compact, B foundation, C ढीला पाउडर, डी ब्लशर। इसका सही उत्तर है कॉम्पैक्ट। दोस्तों, कौन सा रंग आंखों के नीचे बैंगनी रंग को हल्का करता है? इसके ऑप्शन है ए हरा, बी पीला, सी नारंगी, डी लाल। इसका सही उत्तर है पीला। दोस्तों, चेहरे को साफ करने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? इसके ऑप्शन है A toner, B cleansing milk, C primer, D foundation. इसका सही उत्तर है क्लींजिंग मिल्क। दोस्तों, कृत्रिम पलकों का इस्तेमाल किस लिए किया जाता है? इसके ऑप्शन है ए दिन के मेकअप के लिए, बी चमक वाले मेकअप के लिए, सी सुधारात्मक मेकअप के लिए, डी शाम के मेकअप के लिए। इसका सही उत्तर है शाम के मेकअप के लिए। दोस्तों, चेहरे के निशान दाग धब्बों को हटाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? इसके ऑप्शन हैं A primer, B foundation, C face powder, D concealer. इसका सही उत्तर है कंसीलर। दोस्तों, मस्कारा का प्रयोग कैसी पलकों के लिए किया जाता है? इसके ऑप्शन हैं ए पतली, बी घनी, सी हल्की, डी नॉर्मल। इसका सही उत्तर है पतली। दोस्तों, किस मेकअप ब्रश का उपयोग छोटी कमियों को संशोधन में किया जाता है? इसके ऑप्शन है A foundation brush, B powder brush, C concealer brush, D blending brush. इसका सही उत्तर है कंसीलर ब्रश। दोस्तों, इनमें से कौन सा रंग कूल रंग की श्रेणी में आता है? इसके ऑप्शन है ए लाल, बी बैंगनी, सी पीला, डी नारंगी। इसका सही उत्तर है बैंगनी। दोस्तों, रंग चक्कर के विपरीत पक्ष के रंगों के संयोजन से कैसे रंग बनते हैं? इसके ऑप्शन हैं ए पूरक रंग, बी एनालॉग रंग, सी कूल रंग, डी तृतीयक रंग। इसका सही उत्तर है पूरक रंग।
दोस्तों, दिन के समय मेकअप का बेस कैसा होना चाहिए? इसके ऑप्शन हैं A light, B dark, C चमकीला, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है लाइट। दोस्तों, रात के मेकअप में लिपस्टिक के कैसे रंग चुनने चाहिए? इसके ऑप्शन हैं ए हल्का, B bold, C matte, D प्राकृतिक। इसका सही उत्तर है बोल्ड। दोस्तों, नीला और हरा रंग गुलाबी रंग के प्रकाश में किस रंग का दिखता है? इसके ऑप्शन हैं ए पील बैंगनी, बी पीला, सी स्लेटी, डी पीच। इसका सही उत्तर है स्लेटी। दोस्तों, कौन से रंग का प्रकाश मेकअप के रंग को नहीं बदलता है? इसके ऑप्शन है ए लाल, बी पीच, सी गुलाबी, डी हरा। इसका सही उत्तर है पीच। दोस्तों, कौन सी प्रक्रिया के बाद चेहरे के रोम छिद्र खुल जाते हैं? इसके ऑप्शन हैं A cleansing, B toning, C moisturising, D उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है टोनिंग। दोस्तों, चिक बोन को तीखा लुक देने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? इसके ऑप्शन है A bronzer, B highlighter, C blush, D foundation. इसका सही उत्तर है ब्रोंजर। दोस्तों, किस प्रकार की नाक के सुधारात्मक मेकअप के लिए नाक के ब्रिज पर हाइलाइटर का उपयोग करते हैं? इसके ऑप्शन है ए बड़ी नाक, बी लंबी नाक, सी पतली नाक, डी चपटी नाक। इसका सही उत्तर है चपटी नाक। दोस्तों, किस प्रकार के होठों में लिप लाइनर से होठों के बाहर की तरफ आउटलाइन की जाती है? इसके ऑप्शन है ए पूर्ण होठ, बी पतले होठ, सी विषम होठ, डी उपरोक्त में से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है पतले होठ। दोस्तों, लिपस्टिक हटाने के लिए किसका प्रयोग सबसे उपयुक्त है? इसके ऑप्शन है A cleansing milk, B toner, C petroleum jelly, D moisturiser. इसका सही उत्तर है पेट्रोलियम जेली। दोस्तों, कौन सा उत्पाद चेहरे के रोम छिद्रों को भरकर एक चिकना बेस प्रदान करता है? इसके ऑप्शन है A toner, B powder, C primer, D foundation. इसका सही उत्तर है प्राइमर। दोस्तों, तृतीयक रंग कितने होते हैं? इसके ऑप्शन है ए पाँच, बी छः, सी सात, डी आठ। इसका सही उत्तर है छः। दोस्तों, मेकअप के क्षेत्र में कौन सा रंग वार्म मतलब कि गर्म और ठंडा हो दोनों हो सकते हैं? इसके ऑप्शन हैं ए लाल, बी पीला, सी नारंगी, डी हरा। इसका सही उत्तर है लाल। दोस्तों, किसके अनुसार हम अपनी बाल शैली निर्धारित करते हैं? इसके ऑप्शन हैं ए मेकअप, बी आंखों के आकार, सी चेहरे के आकार, डी होठों के आकार। इसका सही उत्तर है चेहरे के आकार। दोस्तों, शीर्ष पर पतले और तल पर व्यापक चेहरे कौन से होते हैं? इसके ऑप्शन हैं ए अंडाकार, बी त्रिकोणाकार, सी आयताकार, डी गोलाकार। इसका सही उत्तर है त्रिकोणाकार। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। अगर इस वीडियो को लेकर आपके मन में कोई भी डाउट है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपको किसी और टॉपिक पर वीडियो चाहिए तो हमें कमेंट बॉक्स में ये भी बताएं। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें, बेल आइकन प्रेस जरूर कर लीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे।